अब यह आपने जो question देखा यह आपकी exemplar का question है thermal properties of matter chapter का तो चलिए हम इसका solution समझते हैं तो हमसे बोला जा रहे है कि एक rod है जो कि angular bisector के along rotate कर रही है और इसे heat करते हूं तो हमें चारो option चेक करने कि क्या होगा ठीक है तो जब मैं heat करता हूं तो हमें को एक बात पता है कि mass तो same रहता है जबकि length बढ़ जाती है तो अगर mass same है और length बढ़ जाती है तो हम इसे heat कर रहे है तो इसका angular momentum conserve रहेगा तो जो angular momentum पहले था l1 वह angular momentum बाद में भी होगा ठीक है तो अगर mass same है और length बढ़ गए इसका मतलब है कि inertia बढ़ गया या फिर moment of inertia बढ़ गया ठीक है मैं को पता ही कि rod का moment of inertia कितना होता है तो ml square by 12 तो लेंध बढ़ गया तो moment of inertia बढ़ गया moment of inertia बढ कम हो जाएगा तो speed of rotation कम हो जाएगा तो answer हो गया B अगर आपने अभी तक हमारे आप को डाउनलोड नहीं किया है description में दे गए लिंक से आज ही हमारे आप को डाउनलोड करें और जिन्होंने हमारे आप को डाउनलोड कर लिया है Google Play Store पर जाकर हमारे आप को रिव्यू जरूर करें